Hello class ten, good morning and welcome to UJJWAL MATHS। कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? आई थिंक सब कुछ बढ़िया चल रहा होगा। हमने क्लास टेन का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था रियल नंबर, और यूक्लिड डिवीजन लेमा, लेमा पढ़ने के बाद जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उससे जुड़े हुए वो क्वेश्चन कर रहे हैं। तो अभी मैंने सेलेक्ट किया है क्वेश्चन एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं बार बार। तो जितने भी ऐसे क्वेश्चंस होंगे मैं सारा क्वेश्चन बताऊंगा। फिलहाल इस क्वेश्चन को मैं बहुत डिटेल्स में समझाने वाला हूं, बहुत डिटेल्स में, तो देखना जरूर, क्योंकि बहुत डाउटफुल क्वेश्चन है और यहाँ के डाउट क्लियर करने के बाद आगे क्वेश्चन में मदद मिलने वाला है। क्वेश्चन हमारे पास में है, so that the square of any positive integer is either of the form of three m और three m plus one for some integer m. Alright, तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है पहले ये समझते हैं। सॉल्यूशन डजेंट मैटर, हम क्वेश्चन को समझे नहीं सॉल्यूशन बना रहे हैं तो ये बेवकूफी है बहुत बड़ी। क्वेश्चन कह रहा है कि फॉर एनी पॉजिटिव इंटीजर, कोई पॉजिटिव इंटीजर हो, ठीक है, तो कोई पॉजिटिव इंटीजर में क्या हो सकता है? वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, ठीक है। तो वो क्या कर रहे हैं, for the square of any positive integer, उसका स्क्वायर, ओके, तो इसका स्क्वायर कर लेते हैं। वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो वो कह रहा है कि इसके जो स्क्वायर होंगे ना वो या तो थ्री एम के फॉर्म में होंगे, नहीं तो थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में होंगे, जहां पे एम कोई इंटीजर होगा। तो क्या मैं one four nine sixteen twenty five को इन सारे, इन दोनों फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूं? तो मैं चेक करता हूं कि क्या ये सारे इस फॉर्म में आता है या फिर इस फॉर्म में आता है या फिर किसी फॉर्म में नहीं आता है। तो चेक करने की आसान सी बात है। अभी मैं वन को कैसे लिखूं थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में, देखो मैं कैसे लिखता हूं। मैं लिखूंगा three into zero plus one, ये थ्री एम प्लस वन का फॉर्म है क्योंकि एम फॉर सम इंटीजर कोई इंटीजर होना चाहिए, हमने जीरो ले लिया। अभी फोर को कैसे लिखेंगे, three into one plus one, ये थ्री एम प्लस वन का फॉर्म आ गया। नाइन को कैसे लिखेंगे, थ्री इंटू थ्री, ये थ्री एम, ये थ्री एम का फॉर्म आया। सिक्सटीन को three into five plus one, three m plus one का फॉर्म आया। देखो बार बार यही दोनों फॉर्म रिपीट हो रहा है। ट्वेंटी फाइव को three into eight, eight plus one, twenty four plus one, twenty five होता है, थ्री एम प्लस वन, मतलब ये जो लिखा हुआ है ना बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कुछ भी गलत नहीं है यहाँ पे। चलो अब बात करते हैं कि सॉल्यूशन कैसे देना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात समझना है कि मैं क्या स्टेटमेंट लिखूं, सोच समझ लिखना पड़ता है यहाँ पे। तो जरा सा देखो कि मैं मान लेता हूं कि कोई इंटीजर ए है, उसको मैं थ्री से डिवाइड कर रहा हूं, तो क्वोशेंट क्यू आया, रिमाइंडर आर आया। अभी तुम कहोगे कि सर आप बार बार थ्री से क्यों डिवाइड कर रहे हो, अभी थ्री, थ्री की तो जरूरत नहीं थी, थ्री की ही तो जरूरत है मुझे। थ्री एम और थ्री एम प्लस वन का फॉर्म पूछ रहा है, तो मैं थ्री से ही डिवाइड करूंगा क्योंकि इन सारे नंबर को मैं थ्री से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, इसलिए मैंने ये काम कर लिया, ठीक है। तो स्टेटमेंट हमारा क्या होगा देखते हैं। सॉल्यूशन की बात करते हैं एंड सॉल्यूशन में पहले स्टेटमेंट। तो मैंने क्या किया, ए को मैंने मान लिया कोई पॉजिटिव इंटीजर, यहाँ पे कह रहे हैं फॉर एनी पॉजिटिव इंटीजर, <clears throat> तो let a be any positive integer, ठीक है, sorry, uh, positive integer which when divided by, which when divided by 3, ठीक है, ए को मैंने 3 से डिवाइड किया तो क्या हुआ, क्वोशेंट क्यू रिमाइंडर आर आया। तो <clears throat> मैं लिखूँगा गिव्स क्वोशेंट, जो भी लिखा हो, quotient Q and remainder R, ठीक है। यहाँ तक हमारा स्टेटमेंट, क्वेश्चन का आई थिंक स्पेलिंग गलत है, तुम सही कर लेना। तो यहाँ तक हमारा स्टेटमेंट क्लियर हो गया। अभी मैं आता हूँ क्वेश्चन बनाने के धुन में, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। तो अभी यूक्लिड डिवीजन लेमा के हिसाब से इस स्टेटमेंट को मैं कैसे कन्वर्ट करूँगा, देखो। सो, मैं लिख सकता हूँ कि ए को मैंने 3 से डिवाइड किया तो a equal to three Q plus R का फॉर्म बनेगा। अभी आपने देखा, बैक करके देख लो कि यहाँ पे मैं 3 से डिवाइड करूँगा ए को तो थ्री क्यू प्लस आर का फॉर्म आएगा, जहाँ पे आर क्या हो सकता है, जहाँ पे आर, अ, 0 होगा, 1 होगा या 2 होगा। मैंने बताया था कि रिमाइंडर क्या होना चाहिए, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो पॉसिबल केस आएगा तो यहाँ से रिमाइंडर जो है 3 से डिवाइड करने पे या तो 0 नहीं तो 1 नहीं तो 2 आने वाला है। तो यहाँ पे 3 पॉसिबल केस बनता है। केस 1, ठीक है, केस 1 में अगर मैं a equal to three Q plus zero ले लूँ, कहने का मतलब a equal to three Q बनता है, ये कोई पॉजिटिव इंटीजर है। जो केस 2 आने वाला है, यहाँ पे मैं a equal to three Q plus one भी ले सकता हूँ जब रिमाइंडर 1 होगा तो। और जो केस 3 होगा, ठीक है, तो केस 3 में क्या करेंगे, केस 3 में कि a equal to three Q plus two ले लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास में ये 3 केसेस आ चुके हैं, ये पहला केस, ये दूसरा केस, ये तीसरा केस है। लेकिन यहाँ से मतलब नहीं है, मतलब क्या कह रहा है कि ए कोई पॉजिटिव इंटीजर था तो पॉजिटिव इंटीजर ये 3 फॉर्मेट में आ गया। अब square of any positive integer, इसका स्क्वायर करने पे कौन सा फॉर्म आना चाहिए, थ्री एम या थ्री एम प्लस वन का फॉर्म आना चाहिए। तो स्क्वायर करके देखते हैं। मैं लिखता हूँ शॉर्ट में, ठीक है, क्योंकि समझाना है तुमको। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड में स्क्वायर करते हैं अब। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए स्क्वायर और थ्री क्यू का स्क्वायर क्या होगा, नाइन क्यू स्क्वायर होगा। अभी मेरे को अब क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है या तो इस फॉर्म में नहीं तो इस फॉर्म में। तो बहुत आसान है भाई, यहाँ पे देखो मैं इसको three into three Q square लिख सकता हूँ। ये पॉइंट नहीं है, डेसिमल नहीं है, ये मल्टीप्लिकेशन का साइन है, इसको इंटू बोलते हैं। तो 3 और इस पार्ट को ना हम लोग एम कह देते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि for some integer m, m कोई इंटीजर होना चाहिए, तो यहाँ पे ये जो पार्ट है ये कोई इंटीजर ही होगा, दूसरा तो कुछ हो नहीं सकता है। तो ये थ्री एम का फॉर्म आ गया। अब यहाँ पे ब्रैकेट में आप लिख सकते हो कि यहाँ पे जो एम है ना वो थ्री क्यू स्क्वायर के बदले हमने लिखा है यहाँ पे। तो देखो जरा सा गौर से कि मैंने इसका स्क्वायर किया तो थ्री एम के फॉर्म में आ गया, बहुत अच्छी बात है। तो एक तो यहाँ पे हमारा दिल मैच कर रहा है इस वाले दिल से, ठीक है। दिल मतलब पान का पत्ता है ये, ठीक है। दिल तो ऐसा होता है, आपने देखा होगा, बायोलॉजी में पढ़ा होगा। अभी क्या करते हैं, इसका स्क्वायर करते हैं अब, क्योंकि इससे मतलब नहीं है, इसके स्क्वायर से मतलब है। शॉर्ट में लिखता हूँ स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो यहाँ पे तुम क्या करोगे, ए स्क्वायर करोगे और यहाँ पे थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वायर करोगे। ऑल राइट, यहाँ तक सारी बातें समझ में आ रही है ना। तो अब क्या करते हैं यहाँ पे कि इसका स्क्वायर करने पे ये ए प्लस बी के फॉर्म पे ब्रेक होगा, ठीक है। तो क्या होगा, ए स्क्वायर मतलब नाइन क्यू स्क्वायर। तुम ब्रेक कर लेना, बच्चों वाली बात हो जाएगी, हम ब्रेक करेंगे तो ऐसा लिख के A square plus two A B, तो टू थ्री जा six Q plus B square मतलब वन। अब यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि थ्री सब में से कॉमन नहीं आएगा, लेकिन इस दोनों में से थ्री कॉमन आ सकता है, इस दोनों में से जहाँ तक मैंने सांप बनाया है वहाँ तक। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, थ्री कॉमन ले लेते हैं, तो क्या बचेगा, three Q square plus two Q and plus one. आप कहोगे कि यहाँ सर क्यू भी तो कॉमन आ सकता है, मुझे क्यू की जरूरत नहीं है, मुझे किसकी जरूरत है, थ्री एम की जरूरत है, थ्री एम प्लस वन की। मैं सिर्फ थ्री ही कॉमन लूँगा यहाँ से, थ्री। और फिर जो ये वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, इसको मैं एम कह देता हूँ, क्योंकि एम कोई इंटीजर होना चाहिए और ये पार्ट भी तो कोई इंटीजर ही होगा ना, ठीक है। मुझे नंबर से मतलब नहीं है, इसे क्वांटिटी से मतलब नहीं है, मुझे मतलब है इस फॉर्मेट से। तो मैं इसको थ्री एम प्लस वन कह देता हूँ। नीचे मैं एक बात लिख दूँगा कि भाई यहाँ पे जो एम है ना, उसको मैंने three Q square plus two Q के बदले लिखा है। अब बाद में मेरे को ये मत कहना कि ये कहाँ से आ गया। Alright, and the last format देखो, फिर से ये थ्री एम प्लस वन का फॉर्म आ गया, मतलब ये वाली बात हो गई, ये वाली बात हो गई। एंड लास्ट जो हमारे पास में फॉर्मेट है, फिर यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करेंगे, फिर यहाँ पे ए स्क्वायर करना होगा और यहाँ पे थ्री क्यू प्लस टू का स्क्वायर करना होगा। तो यहाँ पे ए प्लस बी का स्क्वायर करेंगे, फिर से मैं ब्रेक कर देता हूँ, ए स्क्वायर मतलब नाइन क्यू का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब sorry A square plus two A B, three two जा सिक्स, टू जा twelve, twelve Q plus B square मतलब टू टू जा फोर आ गया। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, तो यहाँ से थ्री कॉमन आएगा, यहाँ से थ्री कॉमन आएगा, यहाँ से थ्री कॉमन नहीं आएगा, लेकिन थ्री कॉमन नहीं आएगा, लेकिन यहाँ से मैं इसको थ्री निकाल सकता हूँ। कैसे देखो, नाइन क्यू स्क्वायर, ठीक है, प्लस यहाँ पे ट्वेल्व क्यू रहने दो, इस फोर को मैं थ्री प्लस वन लिख सकता हूँ, थ्री प्लस वन, ठीक है। अभी क्या करना है कि जहाँ तक मैं सांप बना रहा हूँ, ठीक है, स्नेक, वहाँ तक तुम क्या करो कि थ्री कॉमन ले लो। तो मैं यहाँ से थ्री कॉमन ले लेता हूँ, क्या बचेगा यहाँ पे, three Q square four Q plus one. यहाँ से मैंने थ्री कॉमन लिया और ये वाला वन तो ये बाकी ही है। अभी मैं थ्री, इस पूरे को मैं एम कहता हूँ, इस पूरे पार्ट को मैं एम कह देता हूँ, और ये वाला प्लस वन आ गया। तो फिर से देखो फाइनली हमारे पास में क्या आ गया, फाइनली हमारे पास में थ्री एम प्लस वन आ गया, जहां पे तुम लिख सकते हो कि ये जो एम है ना, ये three Q square plus four Q plus one को मैंने लिखा है। तो आपने क्या देखा कि जब भी मैंने किसी नंबर को पॉजिटिव इंटीजर माना तो उसके तीन पॉसिबल केसेस थे, और जब भी मैंने उसका स्क्वायर किया तो फाइनली यही केस आ, फाइनली यही फॉर्मेट आ रहा है थ्री एम या थ्री एम प्लस वन। तो ऐसे जितने भी नंबर्स हैं जिनका स्क्वायर हम कर, कर सकते हैं, सबके फॉर्मेट यही आएंगे। तो देखा आपने, कैसा लगा आपको एक्सप्लेनेशन जरूर बताना है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा लाइक करना, बताना कमेंट में कैसा लगा। एंड ऐसे ही वीडियो को देखते रहना चाहते हो तो कुछ नहीं करना है, बस आप सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि अपने चैनल को मैंने डेडिकेट, डेडिकेट किया है क्लास टेन के लिए। और यहाँ पे NCERT प्लस आर सवाल के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो आपके बोर्ड में आते हैं उन सारे क्वेश्चन को मैं डील कराता हूँ। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, keep learning, keep watching, keep enjoying.